Hello everyone hello hello welcome to my mini blog mini blog बोलती हूँ, लेकिन हमेशा ब्लॉग लंबा होता है। और देखिए हमारे कैमरा पर्सन को खुद को, खुद का फेस दिखाए बिना इनका होता ही नहीं। कोई बात नहीं, बहुत ही अच्छा लगता है ये मुझे वीडियो कर देता है, इसलिए थैंक यू सो मच ऐसे ही मेरे ब्लॉग हमेशा बनाने में कोशिश मतलब जो भी कोशिश करती हूँ उसमें मदद करते रहो। और हम लोग आ गए maa_bhagwati के तीर्थ स्थान पे। मेले से अंदर होके हम लोगों ने शॉर्टकट लिया, इसलिए हम लोग जल्दी पहुँच गए। हम लोगों ने मेन रास्ता नहीं लिया क्योंकि मेन रास्ता थोड़ा सा लॉन्ग पड़ता है। तो यहाँ जो हम लोग आए हैं maa_bhagwati का जो ये तीर्थ स्थान है, ये माना जाता है कि यहाँ माता सती का जो कपाल ललाट है वो गिरा था जब शिव जी उनके अवशेष देह को अपने कंधे पर लेके विश्व ब्रह्मांड घूमे थे। तो ये जो पत्थर है इसी को माना जाता है माँ सती का कपाल यानी ललाट, जो हम लोग बिंदी लगाते हैं वो वो जगह। तो हम लोग ऊपर भी महादेव जी की मंदिर में भी हम लोग दर्शन करने गए, लेकिन महादेव जी के मंदिर से जाने से पहले एक दुआरी ठाकुर का मंदिर है, वहाँ पे भी दर्शन करना ज़रूरी है। दुआरी ठाकुर जी महादेव के बॉडीगार्ड माना जाता है। तो हम लोग फिर वहाँ पे पूजा करने के बाद हम लोग महादेव जी के पास मतलब पूजा के लिए गए। और ये देखिए महादेव जी का मंदिर, महादेव जी के मंदिर में भी हम लोगों ने पूजा की। और देखिए कितने सारे पेड़ पौधे हैं यहाँ पे, और पेड़ की जो शाखें रूट्स है बहुत बड़े बड़े हैं, बच्चे झूले भी झूल सकते हैं। और यहाँ पे आके बहुत ही सुकून आता है, मतलब बहुत अच्छा लगता है। हम लोगों ने फ़ोटो खिंचवाए, रील तो ज़रूरी है, हम लोगों ने रील भी बनाए। और साथ में मैंने ब्लॉग बनाने का पहले से सोच के रखा था, तो हम लोगों ने ब्लॉग भी बनाए। फिर हम लोग नीचे उतर के गए। और आजकल जितनी भी रात हो पूजा मेला देख सकते हैं, क्योंकि आजकल लाइटिंग की मतलब लाइटिंग का सिस्टम रहता है, आजकल अंधेरा नहीं होता है। तो नीचे भी आके हम लोगों ने ब्लॉग कंटिन्यू किया। और देखिए ये क्रिसमस ट्री पर कितनी खूबसूरती से लाइटिंग किया और लड़कियाँ फ़ोटो वीडियो ले रही है। और मैं और लिटिल ब्लॉगर जब हम लोग निकले तो हमारे आलामाला ब्लॉगर ने ये क्लिप लिया। थैंक यू सो मच. और आलामाला ब्लॉगर को ऐसे ही मैं थैंक यू बोलना चाहूँगी हमेशा सपोर्ट करने के लिए। और हम फिर आ गए इयरिंग्स देखने, फिफ्टी रुपीज़ का इयरिंग्स है। और हमारी लिटिल ब्लॉगर बोल रही थी अगर ये के लेटर का होता तो मैं ज़रूर लेती। फिर हम लोग मेले में थोड़ा सा घूमे और हम लोगों ने मेले की चीज़ें नहीं खरीदी क्योंकि बहुत कीमती था और अच्छा भी नहीं लगा, पसंद भी नहीं आया नहीं आया। लेकिन हम लोगों ने जलेबी लिए, जलेबी हम लोगों ने नॉर्मल जलेबी भी ली और अमेठी भी हम लोगों की लिटिल ब्लॉगर को बहुत पसंद है तो हम लोगों ने अमेठी भी ली। और साथ में ऐसे ही देखा, कपड़े से लेके जूते से लेके सब कुछ यहाँ पे मिलता है मेले में। फिर शाम हो गई और हम लोग गए रांगसी में, निहाल के घर पास ही में है, तो निहाल के घर में हम लोगों को निमंत्रण था, हम लोगों ने चाय वाय पिया और फिर हम लोग घर लौटे। Thank you so much for watching my blog. Bye bye.